सो हेलो एंड welcome दोस्तों, Technical Salman चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो फाइनली दोस्तों आज के वीडियो में बात करने वाले हैं Realme and Oppo device के बारे में। Realme and Oppo device में अगर आप लोग 5G network को सेटिंग करना चाहते हो, अगर आपके फोन में 5G से 4G पे स्विच कर जाता है एंड कॉल करते समय आपको प्रॉब्लम देखने को मिलती है, तो फाइनली आप लोग इस वीडियो को देखने के बाद अपने फोन में VoNR 5G network को सेट कर सकते हो। जो कि ऐसा ट्रिक्स बताने वाला हूं, इस ट्रिक्स को फॉलो करने के बाद आप अपने फोन में VoNR 5G network को सेट कर पाओगे। कोई थर्ड क्वालिटी एप्लीकेशन से नहीं बताने वाला हूं, आप अपने फोन के सेटिंग के अंदर से सेटिंग कर पाओगे। यहां पर जैसे कि मेरे फोन में यहां पर 5G network शो कर रहा होगा, Realme के फोन है, यहां पर 5G network देख रहा होगा, लेकिन यहीं पर मैं एक बार कॉल करके आपको दिखा देता हूं। मैंने कॉल किया और कॉल करने के बाद यहां पर आपको दिखा देता हूं, तो हमारे फोन में 5G network सपोर्ट कर रहा है, यहां पर आपको दिख रहा है। यहां पर भी आप लोग को 5G दिख रहा होगा, लेकिन मैं जैसे ही यहां से हटाता हूं तो 4G पे शिफ्ट कर गया। यहां पर आपको 4G पर देखने को मिल जाता है, 4G पर शिफ्ट कर गया। अब इस तरीके का प्रॉब्लम अगर आपको देखने को मिल जाती है Oppo के या Realme के डिवाइस में, तो फाइनली आप लोग इस वीडियो को एंड तक देख सकते हो। मैं इस वीडियो में आप लोग को 5G network setting करने के बारे में बता रहा हूं, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। तो चलते हैं वीडियो को शुरू कर लेते हैं। इससे पहले दोस्तों हमारे वीडियो को लाइक कर लेना एंड इंस्टाग्राम का लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप लोग फॉलो कर लेना। तो चलते हैं स्क्रीन पर और आप लोग को चलकर बता देते हैं।
Welcome to my YouTube channel Technical Salman.
तो फाइनली दोस्तों साइड में स्क्रीन रिकॉर्डिंग देखने को मिलेगा। अब Oppo या Realme का डिवाइस यूज करो तो फाइनली आपको 5G network setting करना है। 5G network क्या होता है? 5G VoNR 5G network, जो कि यहाँ पर आपको NR 5G network के बारे में बताने वाला हूँ, जो कि फाइव फाइव नेटवर्क होता है। यहाँ पर आपका नेटवर्क 4G पे कभी स्विच नहीं करेगा। तो यहाँ पर पहले आपको सेटिंग के अंदर आ जाना है और यहाँ आपको एक सेटिंग मिल जाता है mobile network and mobile network पे आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही मोबाइल नेटवर्क पे आप क्लिक करते हो उसके बाद दोस्तों क्या करना है, आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको ट्राई कर लेना है। कुछ सेटिंग वगैरह यहाँ पर मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको सीरीज मिल जाता है 5G का, यहाँ पर इंफॉर्मेशन दिया गया है, जो कि इंफॉर्मेशन यहाँ पर आप लोग पढ़ सकते हो 5G के बारे में। यहाँ पर लिखा गया है जियो में, यहाँ पर NR 5G network आप लोग सपोर्ट करा सकते हो। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है सिम कार्ड यहाँ पर आपको मिल जाते हैं और इसके अंदर आप लोग को मिल जाती है जो भी चीजें हैं, तो आप लोग सेटिंग कर सकते हो अगर आप लोग के पास जियो का सिम है तो। लेकिन यहीं पर अगर आप लोग एयरटेल का सिम यूज करो, अगर आप जियो का सिम यूज करो, तो दोनों सिम के बारे में हम बताने वाले हैं। तो फाइनली यहाँ पर आपको वन नंबर या टू नंबर में सिम को लगा रखा, तो वन नंबर पे आपको क्लिक करना है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नेटवर्क मिल जाता है 5G का। यहाँ पर अगर आपका 4G पे सेट है तो फाइनली 4G पे 4G का ही नेटवर्क आएगा। अदरवाइज आपका 5G पे सेट है फिर भी 4G सपोर्ट कर रहा है, फाइनली आपको 5G देखने को नहीं मिलता है। तो इस प्रॉब्लम को आपको फिक्स करने के बारे में बताने वाला हूं। इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए फाइनली आपको कुछ नहीं करना है। फाइनली यहां पर आपको एक बार अपने फोन को फ्लाइट मोड में डालना है और फ्लाइट मोड में डालने के बाद यहां से आपको फ्लाइट मोड में डालने के बाद उसके बाद अपने फोन को नेटवर्क को इंतजार करना एंड 5G का नेटवर्क सपोर्ट कर लेगा। उसके बाद दोस्तों उसके बाद आपको आ जाना है अपने फोन के सेटिंग के अंदर से बैग अब बैक करने के बाद दोस्तों सेटिंग के अंदर आना है, उसके बाद आपको नीचे आना है अबाउट डिवाइस के अंदर। अबाउट डिवाइस के अंदर आने के बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है और उसके बाद दोस्तों नीचे आपको मिल जाता है एक नंबर वर्जन, वर्जन वाले ऑप्शन पे क्लिक करके एंड बिल नंबर पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको सेवन बार टैप करना है। सेवन बार टैप करने के बाद इस तरीके का पासवर्ड मांगेगा एंड पासवर्ड को इंटर कर लेना है। यहाँ पर इंटर करने के बाद अब दोस्तों यहाँ पर आपको आप डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा आपके फोन में। एंड यहाँ से आपको बैक कर लेना है एंड आपको बैक करने के बाद एडिशनल सेटिंग पे आ जाना है। एंड एडिशनल सेटिंग पे आपको क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिल जाता है इसके अंदर, यहाँ पर नीचे यहाँ पर developer option and developer option को ओपन करना है। जैसे ओपन करोगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है। नीचे आओगे और यहाँ पर आपको दो नंबर, वन नंबर, टू नंबर का 5G सिम देखने को मिल जाएगी। और 5G network यहाँ पर अगर आपने ऑफ कर दिया तो यहाँ पर आपका 5G से 4G पर हो जाता है। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर आपका 4G network आ जाता है। अगर आपके फोन में ये चीज ऑफ है तो आपका यहाँ पर 4G network support करेगा, 5G कभी सपोर्ट नहीं कर पाएगा। यहाँ पर यही प्रॉब्लम तो आप लोग को बता रहा हूं, जो कि अगर आपके पास Oppo का या Realme का डिवाइस है तो इसे जरूर, जरूर आपको ट्राई करना है। एंड उसके बाद अगर आपने इसे इनेबल कर लिया तो 5G network support कर लेगा। अब यहाँ पर इनेबल करने के बाद आपको 5G network mode पे क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको डिफॉल्ट पे सेट है तो फाइनली आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पर लिखा गया एन एस ए मोड, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। इसका मतलब VoNR 5G network आप लोग इनेबल कर सकते हो, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। इसे सेट करने के बाद अब क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना, एक बार फोन को फ्लाइट मोड में डाल लेना है। यहां से मैं दिखा देता हूं आप लोगों को। फोन को फ्लाइट मोड में डालने के बाद यहां पर आपको एक बार फिर से ऑन करना है और ऑन करने के बाद यहां पर अगर आपने फ्लाइट मोड में डालने के बाद ऑन कर लेते हो तो इसके बाद आपका फोन में नेटवर्क आ जाएगा 5G का। थोड़ा समय बाद आप वेट कर लेना, उसके बाद आपके फोन में 5G network support कर लेगा, जो कि यहां पर थोड़ा टाइम लगेगा। फिर उसके बाद आपके फोन में 5G network support कर लेगा। जो कि अगर आप लोग के पास Oppo का डिवाइस हो या Realme का डिवाइस हो तो आप लोग जरूर ट्राई कीजिएगा, फिर हमें कमेंट करके बता सकते हो। एक सिम का नेटवर्क तो आ चुका है, दूसरे वन नंबर का भी नहीं आया, तो फाइनली यहाँ पर 5G network को ढूंढ रहा है, तो यहाँ पर 5G network आ चुका है। तो इस तरीके से आपको 5G network support कर लेगा। एंड अगर आपके पास Realme या Oppo का डिवाइस है तो फाइनली आप लोग जाकर ट्राई करके फिर हमें कमेंट करके, करके बता सकते हो। फाइनली अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के प्रेस करना ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, बाय दोस्तों।